नमस्ते, इस वीडियो में मैं आपको मोबाइल ऐप से किस तरीके से मटेरियल स्टोर क्रिएट करेंगे एंड स्टूडेंट को फ़ाइल शेयर कर पाएँगे वो बताने जा रही हूँ, जिसके लिए हम यहाँ पे लॉगिन करेंगे। मॉड्यूल्स में मटेरियल स्टोर अवेलेबल है, वो क्लिक करेंगे। यहाँ पे प्लस वाली साइन है, वो क्लिक करने से हम न्यू स्टोर क्रिएट कर सकते हैं। सो, इस तरीके से हम नेम ऐड करेंगे। जो भी क्लासरूम के लिए हम डेटा शेयर करने वाले हैं वो क्लासरूम चूज़ करेंगे। यहाँ पे एक ऑप्शन है other can upload file in material store. आपके अलावा भी कोई फ़ाइल अपलोड कर पाए वो वाला ऑप्शन है, वो हमारा कस्टमाइज रहेगा, वो हम चूज़ करेंगे, देन क्रिएट करेंगे। सो, इस तरीके से ई स्टोर क्रिएट करेंगे एंड डेटा उसमें शेयर करेंगे हम। सो, स्टोर पे क्लिक करने से यहाँ पे प्लस का साइन आएगा, वहाँ पे हम स्टोर में मटेरियल अपलोड कर सकते हैं। यहाँ पे कुछ डिटेल्स दी गई है, आप देख सकते हैं। देन ऐड अटैचमेंट है, जहाँ पे image, audio, PDF files, videos वो आप यहाँ से शेयर कर सकते हैं। मैं इमेज ऐड कर रही हूँ, सो ये क्लिक करूँगी। यहाँ से इमेज ऐड करने के लिए ऑप्शन लूँगी गैलरी का। यहाँ से गैलरी से जो हमारी इमेज हमें शेयर करनी है वो क्लिक करनी है एंड प्लस पे क्लिक करने से ये वाली फाइल्स वहाँ पे अपलोड हो जाएगी। सो, इस तरीके से आप फाइल्स शेयर कर सकते हैं स्टूडेंट के साथ। यहाँ पे हमें वो वाली फाइल जब भी अपलोड हो जाएगी शो करेगी। क्लिक करने से वो वाली फाइल ओपन हो जाएगी एंड यहाँ पे रिमूव करने के लिए डिलीट का ऑप्शन भी अवेलेबल है। सो, इस तरीके से आप फाइल्स शेयर कर सकते हैं स्टूडेंट के साथ। और भी स्टोर के जैसे कि वही दूसरे क्लास में फाइल शेयर है वो भी आप देख सकते हैं यहाँ से। एंड यहाँ पे जो भी स्टोर है वहाँ पे एडिट एंड डिलीट दोनों का ऑप्शन अवेलेबल है। यहाँ पे सर्च बटन पे आप क्लासरूम वाइज सर्च कर सकते हैं, जो भी स्टोर हमें सर्च करना हो वो।
सो, इस तरीके से मटेरियल अपलोड से हम स्टूडेंट को जो भी फाइल्स है वो शेयर कर सकते हैं। Thank you.